एक कि दोस्ते इंडिया वर्सिस वेस्ट इंडिस के बीच खेला गया थर्ड टीट्वंटी मुकाबला कॉलकाता के डंगार्डन मैदान पर जहां टीम इंडिया ने दोस्ते मुकाबला शांदार तरीके 17 रनों से जीत दर्ज करी तो वहीं इसी जीत के साथ टीम इंडिया ने West Indies को T20 में भी क्लीन स्वीप दे दी जी हां दोस्तों पहले ODI में उसकी बाद T20 में चाहे डिफैंड हो या चेज रोई शर्माई कप्तानी में हर खिलाडी भारती बन चुका है शेर दोस्तों हर किसी ने यहां पर अपना योगदान दिया चाहे वेंकटेश ऐयर की बात करे रेवी विश्नोई की बात करे आवेश खान का इंटरनेशनल डेबिट थोड़ा बहुत तीका नज़र आया लेकिन पूरी टीम ने जो जोड़दार परदशन दिया वो देखकर दिल खुश हो गया और यहां से सफर T20 वर्ल्लकप की राहों का अब बिलकुल भी आसान नहीं नज़र आरा मतलब टीम इंडिया बाकी टीमों के लिए मुसीवत खड़ी करने वाली है यह बात तेह इस बाद T20 वर्लकप पे तो चलिए दोस्ता आपको इस से तीसरे T20 की पूरी हाइलाइट की जानकारी देते हैं क्या कुछ मैदान पर घटा किस तरीके से टीम इंडिया उसको अपने पक्ष में यहाँ पर मोडती नज़राई गेंद बाजो के दम पर सुरिकुमार यादव ने अपनी खतरनाग बलेबाजी से सभी को आस्चरे चकित कर दिया लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नहे हैं सब्सक्राइब नहीं किये तो जल्द से जल्द चैन इंडिया ने अपने खतरनाग बलेबाज सुरिकुमार यादव गेंद बाजी में हर डिपार्टमेंट ने सही काम करा लेकिन आज कुछ बड़े बदलाव किये गए थे टीम में तो चले दोस्तों आपको शुरुआ से सारी जानकारी देते हैं दरसल हुआ ये कि रिशब पं किशन, जोही शर्मा, श्रेश अयर की वापसी कराई, महिसुरुकुमार यादव, वेंक टेश अयर, बीपक चहर के साथ, शार्दु ठाकुर भी देखने को मिले हर्शल पतेल, रवी विश्णोई और आवेश खान ने भी डेब्यूट कर लिया आज अपना तो वेस्ट इंडियस की प्लेंग लेवन, काईली मेर्ज, शाई होप, निकलस पूरन, रॉबमन पॉल, कीरोन पॉलाड, जेसन होलडर, रोस्टन चेज, रोमारियो शेफ़र, डॉमिनी ड्रेक्स, फैबेन एलन, और हैडन वोल्स हमें देखने को मिले, वेस्ट इंडियस पॉलाड ने टॉस जितकर पहले हाँ पर गेंदबाजी करने का फैसला किया, यानि कि एक बाफिर से अपने पैर पर कुलाडी मारी, यानि करे तो करे क्या बेचारे, इससे पहले मकाबले में वो पहले बल्ले बाजी करे, तब हार मिली, आज भी उन्होंने पहले गेंदबा एक चोके की मदद से आउट हुए, जेसन होल्डर की गेंद पर तो वहीं इशान किशन ने 31 गेंदो पर 34 रन बनाए 5 चोके की मदद से, रोस्टन चेज ने इनका विकेट चटकाया दोस्तो, सीधा क्लीन बूर्ड लिकिया, 34 रन बनाकर इशान किशन आउट हुए, शिरे श चार ओर में गिरा था इशान किशन का विकेट 6-6 रन पर, लेकिन उसके बाद कप्तान जोही शर्मा खुद नंबर 4 पर बल्ले बाजी करने के लिए उनका साथ देने के लिए थे सुरी कुमार यादाव, लेकिन जोही शर्मा सिर्फ 15 गेंदों पर साथ ही रन बना सके दोस् लेक्स ने इनका क्लेन बोल्ड करके इनको चलता कर दिया, रोही शर्मा का जब विकेट गिरा तो टीम इंडिया का स्कोर दोस्तों तराणवे रन 13.5 ओर था, वहां से सुरी कुमार यादाव और वेंकटेश एयर के बल्ले से निकलता है रनों का तूफान, मतलब यादाव अपने लिए हमेशा के लिए पका करते नज़रा रहे हैं, 31 गेंदों पर 65 रन की खतरनाक पारी खेली सुरी कुमार यादाव ने जिसमें एक चोका और साथ चख्के सामिल थे, वेस्ट इंडीज यानि केरिबियन प्लेयर को पीछे छोड़ दिया चख्के मारने के मामले में, साथ चख्के सुरी कुमार याद में लगाया, खासकर लास्ट ओवर में जो रोमारियो शेफर्ड के उपर में तीन चख्के लगाया थे, वो तो और भी खूबसूरत थे, 209 का इनका स्ट्राइक रेट तर रोमारियो शेफर्ड ने आकरी में, फर्स्ट इनिंग क डॉमिनिक ड्रेक्स ने एक-एक विकेट चटकाया, टोटल 184 रन पांच विकेट के दुकसान पर टीम इंडिया ने बनाए, सुरुकुमार यादव की बहतरीन 65 रन की पारी के दम पर तो वहीं अब चेस करना था, टीम वेस्ट इंडिस को 185 रन, वेस्ट इंडिस के दो खत का का इल मेर्स और शाही वप्तिंग करी, जहां 5 गेंडों में चेर नमना कर का इल मेर्स दीपाक चहर की गेंद पर आउट वे, तो भाहीं शाही होप दो चोके की मद़स से मार कर आउट वे दीपक चहर की गेंद पर, लेकिन दीपक चहर दोस्तों 1.5 ओवर कराया ही था, 5 लेकिन हर बार की तरह दोस्तों तीनों मुकाबले में एक बात खास देखने को मिली कि निकलस पूरन ने बड़ी दमदार पारी दिखाई दोस्तों पहले मुकाबले की बात करें लेकिन आज की बात करें तो आज भी दोस्तों निकलस पूरन ने एक सटरन की पारी खेल डाली 47 गेंदों में अभी इनको संदैजिस हदराबाद ने 10 क्रोड़ पिचत्तर लाग की बड़ी रकम पर खरीदा है तो पैसा वसूल होता दिखाई दे रहा है अब जब आई पिल में भी ऐसा खेलेंगे तो बाके टीमों के लिए खेल नहीं 47 गेंदों में एक सटरन मनाये निकलस पूरन ने आठ चोके एक छक्के की मदद से लेकिन टीम कुछ जीत नहीं दिला सके इस खिलाड़ी को देखकर काफी ज़दा आश्चरी चके थे कि कि कितनी बहतरी बल्ले बाज पटेल ने इनका विकेट लिया शाड़ो ठाकुर ने बड़ा खूबसूरत क्याश पगड़ा थो रोमन पॉल का और इनको चलता कर दिया मतलबा सस्ते में निबढ़ गर रोमन पॉल वनना पिछले मुकाबले में तो अरसट रन की पारी इनने भी खेली थी किरन पुलाड करी नहीं पाए, साथ गेंदों में पांच रन मनाया था और वेंकटेश अयर ने इनका विकेट लिया रवी विश्णोई ने क्याश पकड़ी कोई जैसन होल्डर दोस्तों वेंकटेश यर का शिकार हुए, छे गेंदों में दो रन मनाकर जैसन होल्डर भी आउट होगा शिरेश यर की गेंद पर रोस्टन चेज ने साथ गेंदों पर बारा रन मनाया था दो चोके की मदद से, हर्चल पटेल ने इनको क्रीन बोल्ड के और चलता किया रोमारी शेफ़र्ट ने लास्ट में कोशिश भूत की थी कि टीम को मैच जिता दें, लेकिन 21 गेंदों में 29 रन मना पाया, एक चोके तीन चक्के की मदद से रोमारी शेफ़र्ट का विकेट लिया हर्चल पटेल ने, कैश पकड़ी कप्तान दोही शर्मा ने, और हर्चल पटेल की नाम ये तीसरा विकेट आता है आज की मैच का वहीं डॉमिनिक ड्रेक्स का विकेट दोस्तों आकरी ओर में लेते हैं, शार्दू ठाकूर तीन गेंदों में चार अमना का डॉमिनिक ड्रेक्स भी, 19 वे ओवर की तीसरी गेंद पर 166 टर्मरन इनका विकेट गिर जाता है, और 166 रन ही बना पाती है वेस्ट इंडीज, नि यहां पर गेंदबाजी आज अच्छी करी, आवेश खान को भी 4 ओवर दिया गए, डेब्यूटेंट खिलाडी थे, लेकिन आवेश खान ने 4 ओवर में 42 रन दिये, तो वहीं 1.5 ओवर में, दीपक चहर ने 15 रन देते वे 2 विकेट चटका है, लेकिन इंजरी का शिकार हो ग पाइती रहे जहां चार ओवर बाइस रन देते वे तीन विकेट इन्होंने चटकाया, लेकिन मैन अफदा मैच के असली हगदार तो दोस्तों सुरी कुमार यादाव है, जिन्होंने अपने बल्ले से निकाले रन से दोस्तों पूरा मैच ही पलड़ दिया, 65 रन की वपारी, 7 छक्ये की बतलब गजब की वह पारी थी। पर जीत दिलाई है आपको पताते किस तरीके से most defeated in T20is including super over loses तो West Indies के लिए कहीं न कहीं यह दिक्कत वाली बात थी आज को जो मुकाबला हारी इंडिया वर्डिस वेस्ट इंडिस लास्ट टूर और T20is सीरीज की बात करें तो लगातार टीम इंडिया का सिलसला जारी है जीत क और यह तीसरी बार हुआ है दोस्तों जब clean sweep हम देख रहे हैं टीम इंडिया यहाँ पर पाई है मतलब टीम इंडिया लगातार जीत त्यारी यह तो बात तैह भारते मेंदानों पर वेस्ट इंडिस का जीतना बहुत मुश्किल हो रहा है तो T20 कफ्तान दोई शर्मा ने दो और यह तैस्ट जो होने वाला है काफी इंडिस को डे नाइट टैस्ट होगा लेकिन टीम इंडिया ने वेस्ट इंडियस को अपने घरेली मैदानों पर हराया और खाली हाथ वापिस बेजाये तीनों मैच एहमदाबाद के जीते तीनों मैच कॉलकता के जीते चेस करना पारों उनको कोई सबी गेंदबास देदो, इमेज इता कर देदेंगे, यह है कप्तान दोही शर्मा की कप्तानी, नेक्स्ट नैने स्पोर्ट्स की रिपूर्ट